नमस्कार कक्षा छे आज हम सीखेंगे even numbers के बारे में कि even numbers होते क्या हैं even numbers के में जानने के लिए हम एक छोटी सी गेम खेलते हैं आईए हम सबने बच्पन में कंचे जरूर खेले हैं आप बच्चे कंचों के साथ जरूर खेलते होंगे तो देखे यहाँ पर मेरे पास दो लगलग कटोरिया है यहाँ इस कटोरि में मैंने कुछ कंचे रखे रखें मैं पहले गिन के बताजया हूँ कि कितने हैं देखे यह हैं तीन चार, पांच, छे, साथ आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा मेरे पास इस वाली कटोरी में 12 कंचे हैं हमें देखना है कि यह जो 12 है यह इवन है या ओड है तो देखते हैं कैसे अब हम क्या करेंगे कोई भी संख्या इवन होने के लिए हम दो-दो के जोड़े बनाएंगे इसमें से दो कंचों के जोड़े उठाए और दूसरी कटोरी में डाल दिए फिर से दो कंचे उठाए फिर से कटोरी में डाल दिए फिर से दो कंचे उठाए कटोरी में डाल दिए एक बार फिर दो कंचे उठाए दो-दो ही उठाने हैं ना कम ना जादा अगली बार फिर दो कंचे उठाए कटोरी में डाल दिये और अगली बार फिर से दो कंचे उठाए कटोरी में डाल दिये यदि किसी भी समय आपके यह यह वाली कटोरी बिल्कुल खाली हो जाती है यानि यहाँ पर कोई कंचा नहीं बचा इसका मतलब जो हमारी संख्या थी बारा वह इवन संख्या है ठीक है जो हमारी संख्या थी बारा वह है इवन संख्या है आईए एक बार फिर से एक और खेल के उते हैं इस बार मैंने इसमें चार कंचे और डाल दिया यानि कि बारा पहले थे और अब भून गए हैं 16 कंचे आईए फिर से वही खेल खेल के देखते हैं दो कंचे उठाए इसमें डाल दिये फिर से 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 दो कंचे उठाए दो दो ही उठाने है फिर से दो कंचे उठाए इसमें डाल दिये और फिर से दो कंचे उठाए और इसमें डाल दिये देखिए आपके कटोरी यहां खाली है है ना कई बार यहां एक बचेगा लेकिन अभी यहां कोई नहीं बच रहा इसका मतलब जो हमारी संख्या थी कितने कंचे थे पहले यहाँ पर सोला तो जो सोला संख्या है वह भी इवन है क्यों इवन है क्योंकि दो-दो के जोड़े पूरे बन रहे हैं तो ऐसे आप भी अपने घर में खेल खेल के देख सकते हैं यदी जोड़े पूरे बन रहे होंगे कंचो के आप गीटे भी ले सकते हैं छोटे-छोटे पत्फर भी ले सकते हैं किसी भी तुटके से खेल सकते हैं अब देखे मैं यहाँ पर अभी कंचे डाल रहा हूं कितने कंचे हैं यह 6 तो आईए फिर से खेल के देखते हैं दो कंचे इसमें डाले फिर से दो कंचे इसमें डाले फिर से दो कंचे इसमें डाले तो जितनी बार भी दो-दो का जोड़ा बनाने से हमारी एह ट्रेक खाली हो रही है तो वो इसका मतलब यह होगा कि जो संख्या थी जितने कंचे थे वह संख्या एक संख्या है अब मैं आपको संख्या के बारे में समझाता हूँ कि संख्या असल में होती क्या है तो इसे हम थोड़ा सा साइट पे कर देते हैं तो बच्चों संख्या आप समझिए देखो अभी आपने देखा था दो दो के जोड़े बनाने से तो यहाँ पर भी हमने यही लिखा है कि even numbers सम संख्या यानि even numbers even numbers क्या होते हैं even numbers वो होते हैं जो multiples of two हो ठीक है even numbers वो होते हैं जो multiples of two हो जो हमेशा two के पहाड़े में आते हो जैसे अभी आपने सीखा 16, 12, 8, 6 ये सारी ही इवन संक्याएं हैं और यदि आप इवन संक्याएं गिंती शुरू से देखा तो 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44 ये इस प्रकार से आगे चलते ही जाएंगे ये सारी जो संक्याएं हैं ये सारी इवन संक्याएं कहलाती हैं ये सारी इवन संक्याएं कहलाती हैं और यदि आप बच्चों एक बात और ध्यान से नोट करें तो ये जो इवन संक्याएं हैं यह जो इवन संख्या हैं आप इनका यूनिट प्लेस देखना यहां यूनिट प्लेस पे है दो यहां यूनिट प्लेस पे है चार यहां यूनिट प्लेस पे है छे यहां यूनिट प्लेस पे है आठ यहां यूनिट प्लेस पे है जीरो फिर से यहां unit place पर है 24680 इसका मतलब क्या हुआ एवन numbers होंगे हमेशा ही उनके unit place पर क्या हैगा 24680 इसका मतलब जिस भी number के पीछे जैसे माल लो मैं यहाँ पर एक बड़ी संख्या लिखता हूँ 3650 इसके unit place पर क्या आ रहा है देखो 0 आ रहा है इसका मतल़ यह कैसा number है even number है यह कैसा number है even number है जिस भी संख्या के unit place पर last में 2460 आता होगा वह एक even संख्या होगी क्योंकि वह two का multiple होगी क्योंकि वह two का multiple होगी thank you बच्चो odd number देखने के लिए आप मेरा दूसरा odd number वाला वीडियो ज़रूर देखना धन्यवाद